दोस्तों, आज की video में आपको बताऊंगा भाई data roaming setting ke bare mein क्या होती है, कैसे यूज़ करते हैं, हमारे फ़ोन में इसको on रखना है या off रखना है, या कब on करना है कब off करना है, सारी setting आज आपको बता दूंगा। video अच्छी लगे तो बस लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है। तो भाई देखो, हमारे फ़ोन की जब सेटिंग्स को ओपन करते हैं, इसमें देखो यहाँ पे मोबाइल नेटवर्क्स की setting दिखती है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखो जो भी सिम आप यूज़ कर रहे हो, जैसे मेरे फ़ोन में एक जियो की सिम है, एक vi India की है, आपकी जो भी हो, Airtel की हो, BSNL की हो, तो आपको सिम का ऑप्शन ऊपर दिखता है, तो आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते भाई देखो आपको data roaming की setting दिखाई देगी, इस तरह data roaming लिखा होगा। जैसे मेरे फ़ोन में on है, तो अगर मैं इसको देखो off कर देता हूँ तो इसे off करने के बाद भाई क्या होगा, नेट की स्पीड थोड़ी स्लो हो जाती है, नेट चलाने में भाई थोड़ी प्रॉब्लम होने लगती है, क्योंकि जो कंपनी है जैसे जियो है, तो इसमें भी अगर आपके नेट की प्रॉब्लम होगी और आप कस्टमर केयर से बात करोगे तो वो भी बोलेंगे कि data roaming को on कर लीजिए। होता क्या है भाई data roaming का मतलब ये है, roaming मतलब जब आप, आपका जैसे दिल्ली का सिम है, आप दूसरे स्टेट में जाते थे, दूसरे स्टेट में, यूपी में, हरियाणा में, जहाँ भी आप जाओगे, तो भाई पहले जो क्या होता था कि roaming लगती थी, मतलब जो इंटरनेट, आपका इंटरनेट था वो roaming में चलता था, उसमें चार्ज लगते थे। अभी तो फिलहाल नहीं लगता है, तो अब तो roaming क्या है, तो जब भी आप भाई अपना स्टेट चेंज करोगे, इधर उधर जाओगे, तो roaming में है आपका डाटा जो है भाई बेस्ट नेटवर्क से कनेक्ट रहेगा, अगर ये setting on रहेगी तो। अगर off रहेगी तो भाई roaming में आप डाटा यूज़ करने में आपको थोड़ी दिक्कत होगी। अभी फ़िलहाल तो ऐसा है कि आप जहाँ पर हो वहाँ पर भी आप इसको on करके रखोगे तो नेट आपका बढ़िया तरीके से चलेगा। तो आपको नेट की data roaming जो है on ही रखनी है, इसको off करने से कोई भी आपको फ़ायदा नहीं होने वाला है, या on करने से आपको कोई भी नुकसान होने वाला नहीं है, क्योंकि भाई roaming में, data roaming में अब चार्ज नहीं लगते। अब तो आपको पता है नेट फ्री आता है, जो एक जी बी डेढ़ जी बी का पर डे के हिसाब से आपको मिलता है, जो भी आप रिचार्ज कराते हैं। तो भाई देखो data roaming को आपको हमेशा on ही रखना है। On रखने से भाई आपको फ़ायदा ही होगा। आप जब भी कहीं भी आप ट्रैवल करोगे तो आपका जो नेट है, जो आपके इंटरनेट है, जो आपका जो नेटवर्क है, वो भाई जो सिम वो आएगा टावर से कनेक्ट होता चला जाएगा, मतलब आपको बीच बीच में आपका नेट जो है बंद नहीं होगा, वो कंटिन्यू चलता ही रहेगा। तो इसलिए data roaming की setting आपके फ़ोन में होती है। अब देखो जैसे जी इसमें है ना, जियो में, अब मैं vi India में करूँगा, इसमें भी देखो data roaming है और इसमें मैंने on कर रखी है। बाकी मैं ट्रैवलिंग तो कर नहीं रहा कहीं पे, तो मैं अपने घर पर भी भाई on करके रखता हूँ, क्योंकि इसको on करने से नेट थोड़ा अच्छा ही चलता है। तो जब इससे कोई नुकसान नहीं है तो आपको भाई इसको on करके ही रखना है data roaming का। कोई भी आप सिम यूज़ कर रहे हो तो इससे को आपको on ही रखना है अपने फ़ोन में data roaming को। तो यही है भाई इसकी setting. तो वही मैंने थंबनेल पे लिखा था कि on rakhe या off रखें, तो आपको on रखना है, off करने से आपको कोई भी बेनिफिट नहीं होने वाला। तो अगर off करने से कोई बेनिफिट मिले तो इसे off कर सकते हैं, पर इसको on करने से हमें फ़ायदा है, नेट स्पीड अच्छी रहेगी और हम ट्रैवलिंग करेंगे, इधर उधर जाएंगे तो भी हमें उससे नेट हमारा परफेक्ट तरीके से चलता रहेगा।